दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपके ही अपने यूटुब के दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो एनन तक देखिए जिसमें आपकोर doईर कुई की पावर दिखने वाली है ठीक है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले अ एक एसा प्लेटफों में जैसे की ट्रेडिंग बोर्ड यानि कि अपने ही वेलिट में यह ट्रेड करता है ठीक है मतलब फॉर एक्जामपल जैसे की दो एक्षेंज इसके उपर सपोर्ट करते हैं बाइनांस जो सिक्यूर हैं इसके अलावा जिसमें आपको ट्रेड करने के लि वर्ड में है ठीक है सपोर्ट ट्रेडिंग करता है यहां अपनी की आपकी करन्सी को बाइन सेल ठीक है जिसमें अगर आपको यहां पे बाइनांस में अगर ट्रेड करनी हैं तो आपकी बाइनांस में के वाइसी करना अनिवार्य हैं जब तक आपकी के वाइसी नहीं होगी उसके इलावा बिगर रिक्स की अगर आपको यहां पर प्रोफिट करना है तो आप इसमें रोयल क्यू में दो तरह से आप यहां पर अर्निंग कर सकते हैं फोर एक्जामबल नमबर वर रोयल क्यू में आप यहां पर आपका जो भी इन्वेस्टमेंट होता है अपने वेलेट में करके यानि कि अपना जो फंड होता है वो अपने ही वेलेट में रहता है वो रहन अपने ही वेलेट में रखने के बाद आप यहां पर ट्रेडिंग कर सक सकते हैं वो भी विदाउट रिक्स ओके तो अगर बात करेंगे नंबर टू की तो नंबर टू में आप यहां पर वरकिंग करके भी यहां पर ट्रेडिंग कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए अब बहुत सारे दोस्त यह भी ब API प्रोवाइट करवाता है जैसे ही रोयल क्यू में अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो आपको यहां पर रोयल क्यू को 100 डोलर देने अनिवार रहे हैं ठीक है आपको आपका जो रोबोर होता है आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा उसके अलावा यहां से API को आप बाइ Binance कनेक्ट करने के लिए हैं आपकी Binance Account Verify होना अनिवार है ठीक है आप जैसे ही करें तो आप यहां पर सेटिंग में जाकर आप यहां पर API नया बनाश्cience में यहां से आप API बनाके आपको roll queue में डालना है ठीक है यानि कि API प्लस स्क्रेट की ठीक है यह दो चीज़ आपको डालना है उसके बाद उसके बाद API from Binance यानि कि यहां से आपको दो options वापिस जब आप API करेक्ट करेंगे तो वहाँ पे एक सेटिंग का options होगा इसी जगह पे थोड़ सा राइट साइड में उपर ठीक है वहाँ पर आपको क्लेक्ट करना है यहां पर आपको क्लिक करना है allow buy and allow sell ठीक है allow monitor market इसके अलावा cannot withdrawal यानि कि withdrawal को आपको select नहीं करना है cannot transfer assets यानि कि इसको भी आपको select नहीं करना है ठीक है यह दो चीज़ का आपको दियान रखना है अगर दो चीज़ आप करोगे तो आपका कोई भी बंदा withdrawal कर सकता है कोई भी बंदा वहां से transfer भी कर सकता है तो दो चीज़ का आपको दियान रखना है दूसरी बाद अगर यह बहुत सारे बोलते हैं कि यह एसा है यह फेक है तो इसा मैं नहीं मानता क्योंकि support trading यह हो रही है कोई margin trading या फिर कोई अदर्वाइस कोई दूसरी trade यह नहीं कर रहा यानि कि सस्ते में buy करके कोई भी चीज वो something 1.3% के profit में वो sell करता है अदर्वाइस no margin call यानि कि यहां पे कोई margin call यहां पे नहीं रहता है तो यहां पे जैसे कि इसने buy किया यहां पे उसने sell किया और आपका जो profit होता है वो इस जिगा book होता है जैसे कि market 0.3% ठीक है निचे आता है तो वो यहां पे आपका sell करेगा अगर इससे अगर high जाके वापिस निचे आएगा 0.3% आएगा तो वो sell करेगा आपका चीज अगर उसके बाद में यह जैसे कि purchase किय पर्चेज करने के बाद में अगर यह purchase किया और market अपने गया और निचे आ गया तो वो क्या करेगा second call यहां पे लेगा वापिस ठीक है जो भी आपकी जो setting होगी उस हिसाब से वो लेगा ठीक है तो इस तरह से यह work करता है अगर बात करेंगे तो dollar cost average method ठीक है for example यहां पे इस से गिरिया ठीक है second buy इस जगह होगा third buy इस जगह होगा ठीक है यानि कि third call आपका यहां पे ले लिया market गिरते हुए market में इसने लिया जब otherwise market थोड़ सा निच्चे आता तो उसके बाद में 10% आने के बाद में वो अब भी होता है ठीक है जैसे ही market थोड़ सा अब जाएगा व वो यहां पर book करेगा इसके बाद में वापिस यहां पर जो call लेगा इसी जगह यहां पर वापिस एक और buy करेगा second buy अगर market थोड़ सा निच्चे आता तो यहां पर second buy अगर बात करेंगे तो वापिस इसके बाद में market थोड़ सा अब जाएगा तो यहां पर वो sell करेगा और वापिस sell करके profit करके 1.3% profit करके यहां से निकल जाएगा यहां से वापिस call लेगा यहां से वापिस sell करेगा उसके बाद में वापिस buy करेगा market गिर गया तो यहां पर buy second buy वापिस sell करेगा वापिस यहां पर नीचे buy करेगा तो यह इस तरह से ही इसका मेथोड चलता रहता है जो support trading में है support trading miss यानि कि Binance के अंदर आपकी कोई भी crypto currency अगर आप रखते हो यानि कि कोई ये चीज purchase करता है तो उसको पहले बात तो आपको withdrawal कोई करने सकता है दूसरी बात अधरवाइस ये बहुत सारे बोलते हैं के royal q बंद हो जाएगी ऐसा है वैसा है तो मैं आपको करना चाहता हूँ अगर royal q बंद भी होता है तो भी आपका जो fund है वो आपके पास रहने माला है आपके ही wallet में ठीक है ना ही कि royal q आपके fund को withdrawal कर पाएगा ठीक है तो ये बात हो गई अब बात करेंगे कि royal q एक्टिवेशन चार्ज यूस्डिटी की बात करते हैं तो 100 डूलर पर येर चार्ज है और इसमें आप 100 डूलर में आपको क्या-क्या benefit मिलता है यानि कि आप यहां पर ट्रेडिंग कर सकते हो अदर्वाइस आदे परसें से पांच परसें ते पर ये प्रोफिट ले सकते हो और रोबोर यू वर्क करता है 24 और 365 दिन ये वर्क करता है इसके अलवा इसमें आपको कुछ गेश फिस रखनी पड़ती है फूर एक्जामपल 100 डूलर आपका रोबोर का चार्ज हो गया 20 डूलर आपको यहां पर वेलर में रखना है यानि कि रोल क्यों में ओके दूसरी बात की बात करेंगे कि यहां पर जब भी आपकी कोई ट्रेड लगेगी जब भी आपका कोई ट्रेड लगेगा कुछ प्रोफिट होगा उसमें से कुछ फिल चार्ट लगता है ठीक है? यानि कि कोई transaction फीच लगती है वो transaction फीच से वो क्या करेगा उसमें कुछ divide करके बहुत सारे लोगों में जो भी difference होगा यानि कि मैं trade कर रहा हूँ मेरे को 10 डूलर का profit निकला और मेरे applying के बीच और उसके applying के बीच जिसको भी कोई difference होगा उसको यह है उस हिसाब से वो divide होगा और instantly वो भी withdrawal कर सकते हैं दोस्तों इसके अलवा मैं आपको करना चाहता हूँ कि यहां पे prepared gas fees यानि कि अगर आप 100 डूलर से trade कर रहे हो ठीक है तो आपका 20 डूलर आप gas fees रकिए और अगर आप उससे ज़्यादा से कर रहे हो तो थोड़ से ज़्यादा रखिए क्योंकि यहां पे आपका जो buy sale होता ह हैं वो काफी तेजी से होता है जब भी market में कुछ up down ज्यादा होता तो यह buy sale करेगा और buy sale करते आपका feel जो होगा वो कम हो जाएगा तो आप थोड़ सा extra रखिए उसके साब से अगर आपका 10,000 का capital है तो आप यहां पे 200-500 के आसपास से आप यहां पे feel रख सकते हैं तो आप यहां पे working income से बहुत बड़ा पैसा कमा सकते हैं यानि कि जब आप कोई पोजिशन लेते हैं आपने आईडी आपका जो रोबोट है एक्टिवेशन किया 100 डूलर से ठीक है जो आपका लेवल होता है direct push reward यानि कि आप किसी को रेफर करते हो तो आपको 30 डूलर मिलता है ह यानि कि 20% यानि कि कोई बंदा आपके निचे trade करेगा तो उससे आपको 20% उनके profit में से 20% में से 20% आपको यहां पे मिलना वाला है जब आप V2 होते हो तो आपके निचे team member आपको 20 होने चाहिए उसमें आपका जो direct push reward के बात करेंगे 40% होता है यानि कि किसी को रेफर करते ह हो तो आपको यहां पर 40 डूलर आपको यहां पर reward में मिलते हैं वो team reward की बात करेंगे तो 30% ठीक है कोई भी बंदा trading कर रहा है वो 20% जो भी profit होगा उसमें से 20% में से 30% आपको मिलने वाला है और इसी हिसाब से यह पूरा का पूरा working income है मैं आपको बतायाता हूं कि अगर ब बंदे को लगबक 10 डूलर से 50 डूलर के बीच में उसको मिल रहा है बलकि किसी किसी बंदे को ज्यादा भी मिल रहा है वी तरीके अगर बात करेंगे तो उस में लगबग 100 डूलर से लगा के 200 डूलर की उनको अर्निंग हो रही है पूरी की पूरी मतलब के नोन वर्किंग तरीके से उसके निचे एक टीम बीड होती है जब वो टीम काम करते हैं तो आपको यहां पे जो भी आपका डिफरेंस होता है वो आपको यहां पे मिलने वाला है V4 की बात करेंगे तो यहां पे 500 डूलर से लगा के 1000 डूलर तक आपको अर्निंग होती है वो भी आपके टीम रिवार की तरफ से ठीक है तो V4 का पता है V5 का लगबग उससे और ज़्यादा है और V6 का भी और भी ज़्यादा है दोस्तों इंडिया में अगर बात करेंगे तो V5 में लगबग दोस्ते तीन लोग अचीवर हुए हैं ठीक है जिनकी अर्निंग अगर बात करेंगे तो एक एक लाख डूलर के आसपास ह सकते हैं ठीक है वर्किंग करके आप बड़ा प्रोफिट यहां से ले सकते हैं रोल की से और अधरवाइस वीडियो अच्छा लगव तो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए आपके अपने यूट्यूब चनल को और अगर आपको जोइनिंग करने ही तो आपको डिस्कसिन में लिंक दिया है वहाँ से आप जोइन कर सकते हैं आप हमारे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं जो आपको एक्स्टर सपोर्ट भी मिलने वाला है थैंकिस समझ दोस्तों धन्यवाद